सब्सक्राइब करने वाले जो कि आपके ट्रिक्स के साथ अवेलेबल है गाइज अगर आपको पता नहीं होगा तुम्हें अन एकडेमी प्लेटफॉर्ण पे यहापे फ्री के स्पेशल क्लासस ले रहा हूँ जो कि आपके यस्बिया एकलर के लिए काफी ज़धे इंपोर्टन्ट है यहापे मैंने 12 क्लासस सक्सेस्फूली कंड़क्ट कर लिए गाइज तो अगर अब तक आपने वह नहीं देखे तो प्लीज एक बार देख लिजे अगर आपके पास अन अकडेमिकल लर्निंग एप नह यहापे रिजनिंग दोनों सिला बस यहापे कवर कर लिया है और एकदम एकजाम लेवल के एक्सपेक्टेड कोश्चन के साथ ठीक है तो अगर अब तक आपने वह नहीं देखा है तो प्लीज एक बार देख लिजे अब यहापे आपको देखने के लिए टाइम भी नहीं हो स्टेडिवाइस सी स्टेडिवाइस इनि के बारेफ में के लिंक में अब्डेट कर देटा हूँ में एकड़ अब अब देखने का कट kole अब होगा सब ही चीजने में एक्सव33 साथ जूडगना छाते तो प्लीज यहाप टेलिगर्राम चनल जॉन करता है और घएशी होगै क्योंकि आपको भी यह दिक्कत ने होगी क्लास फाइंड आउट करने में तो कॉड्रेटिक एक्वेशन के हमने आप सक्सेस्फुली छे क्लासेस कंड़क्ट कर लिए गाइस आपको समझ में आ गए होगी और मैं चालेंज करता होगा इसकी यह ट्रीक आपको कोई यूट्यूब चानल पर भी नहीं मिलेगी ठीक है मैंने जेब ट्रीक डेवलप किये उससे पहले मुझे इस ट्रीक का एक भी वीडियो बता दीजे यह पूरे वीडियो में डिलिट कर दो में दोनों इक्वल है तो कैंसल आउट हो जाएगे डारेक्ट डारेक्ट कंपेर कर सकते हैं तो एक स्क्वेर के कोईपिशन से कॉंस्टन को मल्टिप्लाए तो वन इंटू 90 नाइन्टी के ऐसे दो फेक्टर जिनका प्रोड़क्ट तो 90 आएगा बट उनकी एडिशन कों से मिल गया X के? मिल गया ञाएक मिल गया 9 आप यहाँ पर हमने क्या कि थी यहाँ पर हमने रूट की एडिशन की थी ठीक है यह परujडिशन किए नटव गया ना तोिक तू माइड पर फो होता है मतलब यहाव पर two and two की यहाव पर addition ही हो रही है तो अगर गाइस यहाव पर addition करनी होगी तो दोनों इतनों plus तरह से समझ में आ गया होगा एकदम एकदम आसानी से बेशिक से आय लेवल तक मैंने आपको बता दिया थिक है तो यहाव पर सेकंड यहाइ इतना करेता हूं यहां पर वाय के रूट करेगे अब यहां पर एडिशन वाला यहां पर रहने देता हूं मैं अब यहां पर तर्ट के ऐसे तो फैक्क्तर करने पड़ेगे जिनका प्रोड़क्ट तो 30 आएगा उनकी एडिशन क्यों क्यों कि यहाँ प्लस का सैने एडिशन क्या जाएगी यहाँ पर 11 एडिशन कि शोगे कब स्क्राइट के दूर्ण हैं निगिटिव यहाँ पर क्विससा यहाँ जिदो हमने के coefficient से में तो cancel out हो जाएगे डारेक्ट डारेक्ट आप यहाँ पर compare कर सकते compare करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा कोई भी एक रूट यहाँ पर consider कर लीजे ठीक है अब यहाँ पर 10 10 यह plus 5 से भी बढ़ाए और यहाँ पर plus 6 से भी बढ़ाए इसका मतलब x is greater than y अब guys यहाँ पर में color change करके बता देता हूँ यहाँ पर green color ले लेते हैं ठीक है आप guys यह plus 9 के बारे में देखेगे अब यह जो plus 9 ने यह plus 5 से भी बढ़ाए और प्लस 6 से भी बढ़ाए इसका मतलब फिर से x is greater than y आ जाएगा तो combine करने के बाद आपको x is greater than y एक equation मिल रहा है add then इसका मतलब इसका answer क्या आ जाएगा option number a यहाँ पर x is greater than y आ जाएगा ठीक है सभी को समझ में आ गया guys किसे को कोई doubt है अब यहाँ पर आपको लग रहा होगा कि यहाँ पर sign method लगती है क्या sign method से तो आप एक second में इस question का answer दे सक conventional यहाँ पर trick method से two step method से आपको यहाँ पर solve करना पड़ेगा ठीक है यह मेरी value two step method है guys तो please इसको follow कर दीजे अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है तो यहाँ पर session number one से जरूर देखिए अब यहाँ पर next question करते तो यहाँ पर 76 के ऐसे दो factor उनकी addition क्यानी चाहिए 23 आना यहाँ पर positive आ जाएगे ठीक है क्योंकि यहाँ पर क्या था यहाँ पर addition था इसका है मतलब दोनों positive यहाँ पर दोनों negative यहाँ पर जो भी sign होगा उसके opposite sign दोनों root को लगेगा अब यहाँ पर negative sign है इसका है मतलब 68 के ऐसे दो factor जिनका multiplication तो यहाँ पर 68 आएगा बट उनका difference क् यहाँ पर negative sign है तो यहाँ पर मुझे क्या मिल जाएगा यहाँ उनका difference मुझे 13 चाहिए तो यहाँ पर 17 into 4 करूगा तो मुझे क्या मिल गा 68 तो मिल गा and 17 and 4 का difference क्या आता है 13 आता है तो यहाँ पर क्या value मिल जाएगा यहाँ पर क्या root मिल जाएगा एक 17 मिल गया एक 4 मिल गय है यहां पर डिप्रेंस निकालते हैं इसका है मतलब अब यह कुंडी सैट करेगा कि कौन सा रूट पॉजिटिव एंड कौन सा रूट निगेटिव फिर से मिडल टर्म का साइन यहां पर क्या पॉजिटिव है यहां पर जो भी साइन होगा वह आपको छोटी कुछ इपका दे कि लिए कोई भी रूट यहां पर कंसिडर कर लिए अब यहां पर एक सेट से मतलम और एक यहां पर लेगा यहां पर X is greater than और equal to Y मिल जाएगा ठीक है तो यह भी question आपका 101 percent solve हो गया है ठीक है आई हो क्या आपको समझ में आ गया होगा अब यहां पर next question करते हैं तो यहां पर next question के लिए एक second तो यहां पर next question के लिए यहां पर कौन सा question है ठीक है अब यह वाला question करते हैं यहां पर क्या दिया है एक स्क्वेर का कोई efficient वन है य स्क्वेर का कोई efficient वन है सेम है तो cancel out हो जाएगे compare करते समय कोई भी problem नहीं है तो 10 के ऐसे दो factor जिनकी addition क्याती है यहां पर 7 आती है ठीक है तो 5 into 2 करूगा तो मुझे क्या मिलेगा 10 मिलेगा and 5 and 2 की addition क्याती है 5 and 2 की addition यहां पर 7 आती है यहां पर minus का sign नहीं तो इसके opposite sign दोनों को लगेगा यहां पर क्या addition है इसका मतलब 54 क्या इसे दो factor तो आपको क्या मिल जाएगा यहां पर 18 sorry यहां पर 18 into 3 करूगा तो 18 एक चोपन ठीक है बट 18 and 3 की sum क्या आती है यहां पर sum करनेती 18 and 3 की sum क्या आती है यहां पर 20 बनाती है इसका मतलब 18 and 3 नहीं हो सकता अब आपको यहां पर 18 and 3 छोड के और कोई भी नहीं दूनना है factor ठीक है इसी में वह factor छुपा हुआ अब यहां पर 18 को split करूगा तो मुझे क्या मिलगा यहां पर 54 तो मिलगा 9 into 6 करूगा तो 54 मिलगा 9 and 6 की addition क्या आती है यहां पर 15 आती है मतलब middle term तो हमें root कों से मिल गए एक मिल गए 9 and एक मिल गए 6 अब बहुसा रेस्परेंट क्या करते है 18 into 3 भी आता है यहां पर 54 ठीक है यहां पर 9 into 6 भी आता है यहां पर 54 ठीक है इतना समझ में आ रहा है and यहां पर 27 into 2 भी करूगा तो मुझे क्या मिलगा यहां पर 54 ही मिलगा और 12 कोई टर आते कैं वीफ टर गोई और यहांपर कोई भी फेक्टर नहीं आते है यही फेक्टर आते है यहांपर ठीक है यहांपर 3 into 18 6 into 19 सीन स्राइं बड़ गाइस यहांपर आपने अपने एक चीश नोटीस किया है क्या गा सबसें पहले मैंने यहांपर 18 into 3 इक्तर ऐंड़ 15 आती है, एंड हमें sum क्या चाहिए, हमें यहाँ पर addition क्या चाहिए, addition हमें 15 चाहिए, इसका ही मतलब यहाँ पर क्या value मिल जाएगी, यहाँ पर 15 के addition है, मतलब 9 and 6 value मिल जाएगी, बट यहाँ पर 18 and 3 की sum यहाँ पर 21 आ रही थी, 15 नहीं आ रही थी, तो 18 and 3 root को मैंने ignore कर दिया था, क्या, नहीं कर दिया था, 18 and 3 से ही मैंने यहाँ फर्दर factor निकलने के बाद 9 and 6 को find किया है, ठीक है, 9 and 6 को find किया है, इसका ही मतलब आपको जो भी यहाँ पर individual factor मिलते है पहले, सबसे पहले जो भी factor मिलते है, उसको आपको ignore नहीं करना है, भली उसका answer यहाँ पर match नहीं होता होगा तो, उसे यहाँ पर split करने के बाद, यहाँ पर 3 factor को आपको यहाँ पर 2 factor में convert करना पड़ेगा, क्योंकि हमें क्या चाहिए, यहाँ पर 2 root चाहिए, तो यहाँ पर क्या addition है, addition के लिए दोनो positive या फिर दोनो negative, यहाँ पर negative का सायन है, तो दोनो positive, यहाँ पर क्या answer मिल जाएगा, यहाँ पर जो plus का 6 है, यह plus के 5 and plus के 2 से क्या ग्रेटर दन है, यहाँ पर जो प्लस का 9 ने यह प्लस के 5 एंड प्लस के 2 से क्या है फिर से greater than है इसका है मतलब y is greater than क्या मिल जाएगा यहाँ पर x मिल जाएगा यह क्या हो जाएगा आपका answer हो जाएगा option number b answer आजाएगा ठीक है इतना सभी को समझ मैं आ गया यह question जादा ही detail में मैं बता दिया मैंने अब यहाँ पर next question करते है तो यहाँ पर 1 into 108 मतलब constant यहाँ पर 108 के ऐसे दो factor तो यहाँ पर बार नवे अश्टो दस है इसका है मतलब 12 into 9 करूगा तो 108 and 12 and 9 की यहाँ पर addition क्या आती है 21 आती है तो एक रूट के मिल गया 12 मिल गया एक रूट 9 मिल गया यहाँ पर addition है यह इसका है मतलब दोनों रूट के आ जाएगे यहाँ पर positive आ जाएगे अब यहाँ पर 1 into constant मतलब 72 72 के ऐसे दो factor 9 into 8 करूगा तो मुझे क्या मिल गा 72 मिल गा and 9 and 7 की addition क्याती है middle term 17 आती है तो एक रूट मिल गया 9 एक रूट के मिल गया यहाँ पर 8 मिल गया यहाँ पर positive यहाँ दोनों negative यहाँ पर निगेटी होगा तो इसके opposite sign यहाँ पर रूट को लगेगे ठीक है इतना से मझ में आ गया अब डायरेक्ट डायरेक्ट कंपेर कर सकते क्योंकि आप एक स्क्वेर एंड य स्क्वेर का कोई efficient 1 है तो cancel out हो जाएगे तो यहाँ पर एक स्के रूट 2 मिल गए य के रूट 2 मिल गए अब यहाँ पर आप compare करके देख लेजे कोई भी एक रूट कंसिडर कीजे अब यहाँ पर क्या है प्लस का नाइने अब यहाँ पर प्लस के 12 से क्या है यहाँ पर छोटा है इसका है मतलब क्या आ जाएगा यहाँ पर x is greater than y आ जाएगा क्योंकि यहाँ यहाँ पर y क्या है यहाँ पर छोटा है एंड जो प्लस का नाइने इस रूट के साथ compare करूगा तो मुझी क्या मिलेगा यहाँ पर x is equal to y मिल जाएगा यहाँ पर y is equal to x मिल जाएगा अब यहाँ पर color change करके बता देता हूँ ठीक है अब यहाँ पर क्या है अब इस रूट का चोटा है यहाँ पर 12 से अब यहाँ पर 8 का comparison 9 के साथ कीजे अब यहाँ पर क्या दिख रहा है 9 यहाँ बढ़ा है 8 से इसका मतलब फिर से x is greater than क्या मिल जाएगा यहाँ पर इस सभी को compare करने के बाद आपको एवरी जगा पर x is greater than दिख रहा है x is greater than दिख रहा है x is greater than दिख एक जगा पर x is equal to y दिख रहा है तो यहाँ पर क्या मिल जाएगा x is greater than or equal to y मिल जाएगा ठीक है यहाँ पर एक भी जगा पर x is less than y रहता तो एक जगा पर x is greater than y एक जगा पर x is less than y तो यहाँ पर relation cannot be established रहता ठीक है बट यहाँ पर एवरी जगा पर x is greater than y था इसका मतलब इ तो ठीक है अब यहाँ पर नेक्स्ट कोश्चन करते हैं तो यहाँ पर भी आंसर मिल गया एक्सिस ग्रेटर दैन और एक्वल टू आए अब यहाँ पर नेक्स्ट कोश्चन में आपको यहाँ पर दिख रहा होगा कि यहाँ पर 160 के ऐसे दो फैक्टर जिनकी एडिशन क्या आती है बड़ हमें क्या चाहिए एडिशन तो 28 चाहिए इसका मतलब यहाँ पर 16 एंड 10 नहीं हो सकते अब गाइज यह 16 एंड 10 को अगर मैं इग्नोर कर दूगा छोड़ दूगा तो यह सबसे बड़ी मूर्गता की बात है क्योंकि यहाँ पर 16 एंड 10 में यहाँ असली फैक कर दिंक है यहाँ पर 20 एंड 10 का multiplication क्या आता है यहाँ पर 160 आता है 100% आएगा तो 16 & 10 को यहाँ पर districts करने केять स्विट करने के बाद करने के बाद मुर्गी यहاँ यहाँ आंसर मिला है उनल है इसका ही मतलब क्या मिल गया एट मिल गया इप क्या मिल गया यांपर 28 मिल गया अब यहां पर क्या प्लस का तर् prais साइन है तो दोनों पोजेटिव मिल जाए नेज टोणों रौट यहां पे पोजेटिव मिल जाए приг है समझ में आ रहा है गाईस सभी को किसे को कोई डाउट है कुछ भी डाउट होता होगा गाईस मेरा यहाँ पे स्टड़ी वाइज एक सिकंद स्टड़ी वाइज 26 at the rate gmail.com मेरे चानल के about section में इस यहाँ पे email पे आप कुछ भी question कर सकते है 24 hour में आपको रात के दो बज़े अगर कुछ भी question आता होगा यहाँ बच syllabus के related अपने personal जिंदकी के related नहीं break up हो गया ऐसे वैसे यहाँ पे आपके syllabus के related कोई question नहीं आता होगा तो आप जल से जल वाहा पे पीक सेंड कर दीजे email पे इस यहाँ पे study wise banking के वहाँ पे आपको आंसर जरूर मिल जाएगा थोड़ा लेट मिलेगा जल्दी मिलेगा जितने जल्दी हो सके मैं आपको answer देनी की कुशिश करूगा ठीक है यहाँ तक समझ में आ रहा है गैस किसी को कोई doubt है अब यहाँ प बाटिक क्योंकि मैनस का sign है उनका डिपरंस अब सिक्स्टीन आना चाहिए तो यहाँ पे 20 इंटे फॉर करूगा तो मुझे का मिलेगा एटी तो मिलेगा एंट 20 & 4 का का डिपरंस क्या आता है 16 आता है तो यहाँ पे रूट के मिल लगा 20 मिल गया न यहाँ प्या क्या मिल गय का है positive है तो middle term का जो भी sign होगा वो छोटे को chip का दो तो यहाँ पर 4 का sign plus उसके opposite sign यहाँ पर 20 का इतना समझ में आ रहा है गाईज अभी तक किसी को कोई भी doubt है I hope कि किसी को कोई भी doubt ने होगा अब यहाँ पर direct direct compare करते क्योंकि यहाँ पर x square and y square का coefficient same है तो compare करने के लिए सबसे पहले कोई भी एक root यहाँ पर पकड़ लीजे x का या फिर y का अब यहाँ पर 8 का comparison करते 8 का y के दोनों root के साथ compare करना पड़ेगा तो यहाँ पर 8 का है यहाँ 20 से क्या है बढ़ाए इसका है मतलब x is greater than क्या मिल जाएगा य मिल जाएगा अब यहाँ प्लस का 8 है यहाँ पर प्लस 4 से भी बढ़ाए इसका है मतलब यहाँ फिर से x is greater than y मिल जाएगा ठीक है अब गाईज यहाँ और देखते है और comparison कैसे कर सकते है तो यहाँ पर color change कर देता हूँ तो यहाँ पर क्लस 28 का comparison करते है अब यहाँ प्लस 28 है माइनस 20 से क्या बढ़ाए इसका मतलब फिर से x is greater than y मिल जाएगा और यह जो प्लस 28 है यह प्लस 4 से बढ़ाए इसका मतलब फिर से x is greater than y मिल जाएगा यह चारो को combine करूगा तो मुझे actual value क्या मिल जाएगी x is greater than y जो कि यहाँ पर option number a में available है ठीक है तो यह भी question आपका 101% i hope कि मैंने काफी detail में में एकदम आसानी से किसी भी बच्चे को यह समझ में आ जाएगा कोई भी school में भी होगा उसे भी यह समझ में आ जाएगा comment section में बता दीजेगा इसकी मेरा explanation आपको कैसे लगा ठीक है अब यहाँ पर next question करते तो यहाँ पर सत्तर है सत्तर के ऐसे सम आती है कि 19 नहीं आती है हमें तो 19 चाहिए इसका मतलब 10 & 7 नहीं हो सकते अब मैं इन दो फैक्टर को ignore नहीं करूगा यह दो फैक्टर में से ही मुझे यहाँ पर original निकाल ले तो 5 को मैं divide कर सकता हूँ further 5 into 2 में ठीक है 10 को यहाँ पर 7 as it is अब यहाँ पर 5 into 2 into 7 क्या आता है क्योंकि यहाँ पर 5 into 2 करूगा तो फिरसे वही फैक्टर मिले के 10 into 7 तो यहाँ पर change करना पड़ेगा 2 into 7 क्या आता है 14 आता है 14 into 5 क्या आता है 70 तो आता है ठीक है 14 into 5 70 तो आता है 14 & 5 की यहाँ पर addition क्याती है यहाँ पर 19 आती है जो कि यहाँ पर middle term में 19 है इसका मतलब छिन पर फाइव मिल मैं ठीक है समझ मैं आ रहा है अब यहां पर प्लस का हैन है तो दोनों डीडिव यहां पर नीगेटिव तो यहां पर क्या मिल जाएगा यह पर दोनों豫 रूटी आप पर पॉजय ठाएगा ठीक है अब यहां पर y के root find out करेगे तो यहां पर 45 के ऐसे दो factor जिनका product तो 45 आएगा बट उनका difference क्या आना चाहिए difference यहां पर 4 आना चाहिए तो 9 into 5 करूगा तो 45 मिलेगा and 9 and 5 का difference क्या आता है 9 and 5 का difference middle term 4 आता है यहां पर जो भी sign होगा वो छोटे को चिपका दू उसके opposite बड़े को क्योंकि हमें क्या चाहिता है difference difference के लिए यहां पर एक positive चाहिए एक negative चाहिए तो यहां पर क्या value मिल जाएगे यहां पर minus का 9 and यहां पर क्या मिल जाएगा तो यहां पर अगर मैं 14 कंसेडर करूगा ठीक है तो 14 minus 9 से भी क्या है बड़ा है and plus 5 से भी बड़ा है इसका मतलब x is greater than y हो जाएगा अब guys अगर मैं यहापे plus 5 consider करूगा ठीक है अगर मैं यहापे plus 5 consider करूगा तो plus 5 क्या है minus 9 से बढ़ा है इसका है मतलब x is greater than y and यह जो plus 5 है यह plus 5 इस plus 5 के क्या है equal to है इसका है मतलब x is equal to क्या मिल जाएगा y मिल जाएगा यह जो 14 था यह minus 9 से भी बढ़ा है plus 5 से भी बढ़ा है इसका है मतलब x is greater than y every जगा प्यार रहा है x is equal to y यहापे एक जगा प्यार रहा है तो combine करने के बाद मैं क्या लिख सकता हूँ इसको यहापे x is greater than or equal to y लिख सकता हूँ जो कि यहापे option number d में available है ठीक है तो यह भी question आपका 101% solve हो गया अब यहापे next question करते है तो यहापे का है अब यहापे आपके ideal equation में आपको convert करना पड़ेगा ideal equation क्या होता है यहापे ax square यहापे plus minus यहापे bx plus minus यहापे c is equal to क्या मिलता है यहापे 0 मिलता है तो यहापे मैं क्या करूगा एक स्कुएर को इस डारेक्शन में लेकिया जाओगा तो यहाँ पर क्या मिल जाएगा माइनस एक स्कुएर मिल जाएगा प्लस त्री को इस डारेक्शन में लेकिया जाओगा तो क्या हो जाएगा माइनस त्री एक्स हो जाएगा ठीक है इतना समझ में आ रहा है क्योंकि राइ प्रवीन भी हो जाएगी इसले में ने आप बता दिया ठीक है औहाँ पे क्या वेलू मिल जाएगी यहाँ थे वल्यास-1 प्रवी z स्कुरर मिल जाएगा-3 प्लस में 90 यहाँ तो यहाँ पनी सबीकित दोघहलाँ तर्म यहाँ पर अध्य लेक्ण चले गए तो यहाँ क्या बचेगा यहाँ पर is equal to यहाँ 0 बचेगा ठीक है इतना समझ मैं आ रहा है अगर यहाँ पर cut होते थे अगर यह पर इन दोनों की बिच में मल्टिप्लिकेशन रहता है यह दोनी यहाँ पर cut होते थे यहाँ left hand side terms से तो यहाँ पर one बचता कट होते थे तो वन बचता था बट यह जो होल नंबर है दोनों के दोनों यह लिफ्टेंड सेट चले गए तो यहां पर वन नहीं बचेगा यहां पर जिरो बचेगा ठीक है यह भी कंसेप्ट मैंने आपको क्लियर कर दिया है गाईज मैतेमेटिक्स एकदम इसी सब्ज बचयक्त होगे तो आपको सब्सित्त अंसर अगर अपको स्टेप पता होगे तो आप उस से आप दुनिया का कोई भी quadratic equation का question कर सकते है क्यूंकि आप एक step 1 से step 2 answer निकलेगा step 2 से step 3 निकलेगा step 3 से step 4 निकलेगा and step 4 से step 5 निकलेगा आपको कोई भी ऐसे equation आपको रटनी की ज़रूरत नहीं है क्यूंकि आप एक step से दूसरे step का answer automatically निकल जाता है ठीक है इतना समझ में आ गया अब यहाँ प 30 into 3 करूगा तो 90 मिलेगा and 30 and 3 की addition के आती है middle term आती है तो यहाँ पर x के root कों से मिल गए एक मिल गया 30 and 1 के मिल गया एक 3 मिल गया ठीक है अब यहाँ पर पॉजिटिव का sign है तो दोनों रूट एक तो positive दोनों रूट एक तो negative यहाँ पर निकलेगा middle term यहाँ पर negative का sign है तो 18 आना चाहिए ठीक है तो यहाँ पर 20 into 2 करूगा तो मुझे 40 मिलेगा and 20 and 2 का difference क्या आता है 18 आता है इसका मतलब दोनों रूट के मिल गया एक मिल गया 20 and 1 क्या मिल गया एक यहाँ पर 2 मिल गया अब यहाँ पर जो भी sign होगा वो sign यहाँ पर छोटे number को लगेगा and बड़े number क को उसके opposite क्योंकि यहाँ पर हमें क्या चाहिता difference difference के लिए एक positive and एक negative 100% compulsory होना जरूरी है तो positive को negative को यहाँ पर जो भी sign होगा वो sign छोटे को उसके opposite sign बड़े को अब आप यहाँ पर direct compare कर सकते तो compare करने के लिए क्या करना पड़ेगा अब compare करने के लिए यहाँ एक square का भी coefficient 1 है y square का भी coefficient 1 है अब यह equation का आपको कोई भी काम नहीं ठीक है अब नया equation आपके पास यह मिल गया ठीक है इतना समझ में आ रहा है तो यहाँ पर x square and y square का coefficient same है तो यह दूनों equation को मैं direct compare कर सकता हूँ यह दूनों root को तो x के root and यह क्या हो जाएगे यहाँ यहाँ पर y के root हो बढ़ा है अब गैस अगर मैं प्लस 3 की बात करूगा तो यह प्लस 3-20 से बढ़ा है इसका मतलब x is greater than y and plus 3 यहाँ पर प्लस 2 से भी बढ़ा है इसका मतलब x is greater than y आपकी अच्छी practice होगी तो आप यहाँ पर देखके भी पता लगा सकते बट यहाँ पर मैंने आपको समझा न है मुझे कि ऐसे 4 यहाँ पर cases निकल के आते 1 2 यहाँ पर 3 यहाँ पर 4 ऐसे 4 cases निकल के आते तो 4 cases को अगर मैं combine करके एक case में कर सकता हूँ तो यहाँ पर answer क्या आजाएगा यह answer आजाएगा अगर यहाँ पर combine नहीं होता था कोई भी एक जगा पर x is less than y आता था तो यहाँ पर relation cannot be established आता था बट यह चारों को combine करने के बाद मैं ऐसा बोल सकता हूँ 100% कि यहाँ पर x is greater than क्या है वहाँ है इसका है मतलब इसका answer क्या आजाएगा यहाँ पर option number a answer आजाएगा ठीक है किसी को कोई डाउट है किसी को कुछ भी डाउट रनने दूगा इस comment section में बता ठीक है अब यहाँ पर मुझे इतना ही पता है कि यहाँ पर 16 इंटू मैं सेवन करूगा तो मुझे क्या मिलेगा 167 जा क्या आता है 112 आता है क्योंकि सोड़ा पाचेंशी सोड़ के चाहनों सोड़ा साती बारू दसे ठीक है इतना समझ में आ रहा है तो यहाँ पर 112 के दो फै क्या करते धत्ते रिकी यह तो हमें रूटी नहीं मिल गए 16 & 7 को इग्नोर कर देते और फिर से सोचने लगते कि यहाँ पर 56 इंटू 2 करूगा तो मुझे फिर से मिलेगा ऐसा बिल्कुल नहीं सोचना है कोई भी एक रूट मिल गए तो उससे यहाँ पर आपके ओरिजनल अ बज़िकि मिलेगा यहाँ पर 18 तू टू इंटू सेवन क्या आता है यहाँ पर 14 आता है और फोटिन एट की यहाँपे एडिशन क्या आती है 14 & 8 की यहाँपे एडिशन तो 22 आती है 14 & 8 का 100 and 1 परसेंट प्रोडक्ट के आएगा एक बार आएगा 101 प्रसेंट आएगा क्यो इसका भी प्रोड़क्ट करने के बाद इसका प्रोड़क्ट कर लो इसका प्रोड़क्ट कर लो इसका प्रोड़क्ट कर लो एवरी स्टेप इन तीनों का प्रोड़क्ट यहां पर क्या आने वाला है 112 आने वाला है ठीक है तो यहां पर क्या रूट मिल गए गाई यहां पर 14 मि गिटी हुआ जाएगे अभ यहांपे 56 के ऐसे दो फैक्टर 14 चुकुपपन इसका ए मतलब क्या मिल क्या मिल झाएगा यहांपे 56 as it is, अब यहापई 7 into 2 into 4 क्या आता है, 8 आता है, 7, 56 थीक है, 7,80 tas आता है और 7 and 8 का यहापई difference क्या आता है difference क्यूं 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 कि हाप यह यह अपई difference चाहिये क्यूं कि हमें minus का sign दी आता, difference यहापई 7 and 8 का 1 का 1 आता है middle term आता है , यहापई कै JERJ create प्लस साइन है यहां पर चोटे को चिपका दो उसके अपूजिट बड़े को चिपका दो ठीक है अब यहां पर डारेक्ट डारेक्ट कंपेर कर सकते हैं क्योंकि आप स्क्राइब करने की ज़रूरत नहीं है सभी को समझ में आ रहा है किसी को कोई डाउट है अगर आप यहां पर सेशन नंबर वन से देखोगे तो गाइस मैं चालेंज करता हूं कि यह पूरे आपको पाच पास्व कुशन अटेंड करने की ज़रूरत नहीं है दो तीन क्लास में यह quadratic equation आप पूरा समझ जाओगे बट यहां पर प्रैक्टिस के लिए मैं आपको यहां पर question प्रोवाइट कर रहा हूं जिनकी भी जो भी यहां पर नए लोग जोईन होते उनको यहां पर एकदम trick क्या लग रही है क्या कर रहा है यह बंदा ऐसे नहीं लगने को होना नए लोग जुड़ेगे उनको यहां पर sign method कैसे लगती है science कैसे लग रहे है यहां पर factor कैसे लग रहे है सभी पता होना चाहिए इसलिए मैं यहां पर every class में आपको detail में बता दे रहा हूं तो जिनको भी यह पता है तो आप यह video यहां पर 2x पर देख सकते है ठीक है 2x पर देखिए यह फिर आप यहां पर 1.5x पर देख सकते है 1.5x पर भी देख सकते है यह फिर आप यहां पर practice के लिए follow कर सकते है but guys मेरा है मानना है कि आप यहां पर 2x पर देखिए क्यूंकि यह step आपके कान पर जितने पड़ेगे उतना आपका quadratic equation यहां पर polish होता जाएगा यह यहां पर always बड़े होता है तो y is greater than x आ जाएगा क्योंकि यहां पर y क्या है यहां पर greater than है इन दोनों से अब यहां पर minus 8 का comparison करता हूं यहां पर 14 and 8 के साथ तो minus 8 minus 14 से क्या है आपको लग रहा होगा कि यहां पर 14 बड़ा है 8 से बट ऐसा नहीं होता कोई भी number को अगर यहां यहां पर minus का sign लगता है कोई भी number को minus का sign लगता है तो वो number क्या होता है जो number जितना छोटा जो number जितना छोटा minus का sign लगनी के बाद वो number उतना बड़ा होता है क्योंकि यहां पर number system में यहां पर आता है 0 यहां पर minus 8 आता होगा तो यहां पर क्या आता है minus 14 आता है यहां पर greater होगा ठीक है अब यहाँ पर 0 से 1 ज़ादा क्योंकि यहाँ पर 1 राइट में एक से 2 ज़ादा क्योंकि यहाँ एक से 2 राइट में ठीक है ऐसे यहाँ पर 14 से मैंनस 8 कह यहापर राइट में है इसका मतलब मैंनस 8 क्या हो जाएगा यहापर बड़ा हो जाएगा फिर से यहापर y is greater than x आ जाएगा y क्या हो जाएगा y यहापर greater than हो जाएगा ठीक है इतना समझ में आ रहा है अब गाइस यहापर minus 8 and minus 14 का comparison तो कर लिया अब यहाँ पर minus 8 and minus 8 क्या है is equal to है इसका है मतलब यहाँ पर y is equal to x मिल जाएगा इन तिनों को अगर combine करूगा तो मुझे क्या मिलेगा guys यहाँ पर x is less than or equal to y इसका है मतलब y is greater than or equal to x मिल जाएगा ठीक है इसी को मैंने यहाँ पर ultra लिख दिया कि y यहाँ पर क्या है यहाँ पर क्या था x is less than ता इसका है मतलब y is greater than or equal to क्या मिल जाएगा y is greater than or equal to x मिल जाएगा ठीक है समझ में आ रहाएगा इस किसी को कोई doubt है इस question में doubt नहीं होना चाहिए क्योंकि मैंने detail वे में बता दिया कि minus sign होगा तो जो number छोटा वो number सबसे बड़ा होता है and positive number always negative number से बड़ा होता है फिर कोई भी यहाँ पर number रहें दो ठीक है अब आज का last question करते है आज का last question नहीं sorry और question यहाँ पर बापरे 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 बहुत सारे question है तो guys यहाँ पर क्या है यहाँ पर x का square है and 48 है 48 के ऐसे दो factor तो यहाँ पर 6 x 8 करूगा तो मुझ ठीक हूगा ठीक है and यहाँ पर क्या मिल जागा 2 x 8 क्या आता है यहाँ पर 16 आता है 16 3 जा क्या आता है यहाँ पर 16 3 जा भी यहाँ पर क्या आता है यहाँ पर 48 आता है बट 16 & 3 की भी addition यहाँ पर 19 आती है तो यह भी नहीं होगा guys ठीक है तो यहाँ पर मैंने क्या क्या आता है six को डिवैट कर दिया ता अभी होगोगो ठीक है अभ यहाँ पर इंटू तु उत्व टव मिल गया है तो दूर मिल Nơटीव कब है यहाँ पर positive मिल जाएगे अब यहाँ पर 27 के 9 & 3 27 के फैक्टर यहाँ पर क्या चाहिए डिप्रण्स यहाँ बिड़ तर्म इन दुनों का डिप्रेंस भी वैसे क्या है यहाँ पर मिडल तर्म है 6 है इसका है मतलब एक positive एक negative तो दोनों रूट के मिल गए एक मिल गया 9, एक के मिल गया 3 यहाँ पर जो भी sign होगा वो छोटे को लगेगा और उसके opposite बढ़े को अब यहाँ पर compare कर सकते है direct-direct क्योंकि यहाँ पर x square and y square का coefficient का है यहाँ पर save, cancel out हो जाएगे compare करूगा, तो मुझे कैं मिलेगा यहाँ पर plus 12, minus 9 and plus 3 से बढ़ा है x is greater than y, plus 4 है, यह minus 9 से तो 101% बढ़ा है यहाँ पर plus 3 से भी बढ़ा है plus 4, तो फिर से x is greater than y तो यहाँ पर क्या value मिल जाएगे combine करने के बाद x is greater than यहाँ पर y मिल जाएगा, जो कि यहाँ पर option number am available है, ठीक है, सभी को समझ में आ रहा है guys अब यहाँ पर 60 के ऐसे दो factor, तो 15 चोक क्या आता है 60 आता है, 15 into 4, 60 आता है, and 15 and 4 की यहाँ पर addition क्याती है 19 आती है, तो 15 मिल गया, चार मिल गया, दोनों के sign यहाँ पर positive क्योंकि यहाँ पर negative sign है, इसके opposite sign दोनों को लगेगे यहाँ पर 5 into 4 करूगा, तो 20 मिल गा, and यहाँ पर 5 and 4 की यहाँ पर addition क्याती है middle turn 9 आता है, तो एक 5 मिल गया, एक 4 मिल गया, यहाँ पर भी positive यहाँ पर भी positive, क्योंकि यहाँ पर क्या था, negative का sign था, and यहाँ पर हमने दोनों जगा पर क्या किया है दोनों जगा पर addition किये, addition के लिए दोनों positive दोनों negative, यहाँ पर दोनों जगा पर negative था, ठीक है तो इसके opposite sign दोनों root को लगेगे, अब यहाँ पर compare करते, तो x is greater than or equal to y आ जाएगा, कैसे? अब यहाँ पर 15 का comparison अगर आप करोगे, तो 15 ने plus 5 से क्या है, बढ़ाए, इसका मतलब x is greater than y, 15 ने plus 4 से क्या है, फिर से x is greater than y, 15 अब यहाँ पर plus 4 का comparison करोगे, तो plus 4 क्या है, यहाँ पर plus 4, यह plus 5 से क्या है, 1 second, 1 second, 1 second, कुछ तो भी गलत हो गया, sorry, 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 अब यह जो plus 4 है, यह प्लस 4 क्या है गाईस यहापे प्लस 5 से छोटा है इसका है मतलब क्या आ जाएगा x is less than y अगधा ठीक है एड जो प्लस 4 है यह प्लस 5 के इक्वल 2 है is equal to x is equal to क्या आ जाएगा y आ जाएगा अब गाइस यहापे तो मैं first गया था थीक है अब यहाँ पर अच्चा हुआ मैंने comparison कर लिया अब यहाँ पर मैं फस गया था क्योंकि यहाँ पर दुनों जगा पर एक इक इस लेस देन वाइन तो इन दोनों को में combine नहीं कर सकता ठीक है तो एक जगा पर एक 6 इस गेटर नहीं कर सकता तो यहाँ पर आप कैसे फंस सकते हैं बता दिया मैंने ठीक है क्योंकि यहाँ पर मुझे क्या दिख रहा था कि 50 ने दोनों से बढ़ा है और फोर क्या है यहाँ पर इक्वल टू है तो फोर का कंपेरिजन मैंने 5 के साथ किया है नहीं हड़ बड़ी में तो यहाँ पर यह आंसर मे आजाएगे 84 के factor यहाँ पर 14-25 चोदा सकम चवरेंशे ठीक है तो यहाँ पर क्या मिल जाएगा 14 इंटू चौदा सकम चवरेंशे मतलब 14 इंटू 6 मिल जाएगा और 14 & 6 की एडिशन यहां पर आती है कि 31 नहीं आती है इसका ही मतलब यहां पर 14 & 6 नहीं हो सकते तो यहां पर 14 के further 2 factor निकाल के देखता हूं में ठीक है इंटू क्या मिल जाएगा यहां पर 6 मिल जाएगा अब यहां पर यहाँ प्या है guys, यहाँ पर 12 into 2 करूगा, तो मुझे कैं मिलगा, यहाँ पर साथ सकम बेचाष, बेचाष अनिदों ठीक है, यहाँ पर 2 into 6 करूगा तो 12 मिलगा, यहाँ पर 7 मिल जाएगा, फिर से यहाँ पर 12 and 7 की सम तो यहाँ पर 31 नहीं आ रही है इसका मतलब यहां पर यह दोनुभी ऐक्टर नहीं हो सकते तो मैं क्या करूगा यहां पर शिक्स के दो फैक्टर निकालके देखूँगा ठीक है यहां पर मैंने 14 को पहले स्प्लिट कर दिया था 7 and 2 में अभी यहां पर 6 को श्प्लिट करके देखताओ तो यहां पर तो यहाँ पे 14 टू जा आता है 28 करूगा तो मुझे क्या मिलगा 28 एंट टू करूगा तो मुझे 84 मिलेगा अब यहाँ पर 54 के ऐसे दो factor 9 सका 4 पर इसका है मतलब 9 and 6 का difference क्या आता है यहाँ पर एक second एक second हमें कहाँ चाहिए different चाहिए ना guys तो यहाँ पर 9 and 6 नहीं आएगे क्योंकि यहाँ पर addition रहती तो यहाँ पर addition रहती अगर यहाँ पर प्लस का sign रहता तो 101% यहाँ पर दोनों को add क 9 and 6 नहीं हो सकते यह नहीं हो सकते तो क्या कर सकते 9 को और split कर देता हो यहाँ प्लस क्या मिल जाएगा तो सब्सक्तर अगोettesed के लिए PARKе लिए एक पॉजीटिव एक निगेट्य त यहां पही का है यहां पही निगेट्यु का क्यक्सन तो बड़े को इसके घ्रते क्तल्स ऐसे अधू अब डारेक्ट डारेक्ट कंपेर कर लिजै अब यहाँ पर प्लस का 18 क्या है यहाँ पर माइनस 28 से अड़ यहाँ पर माइनस 9 से क्या है यहाँ बढ़ा है क्योंकि यह पॉजिटीव है यह दोनों क्या थी निगेटिव थे तो प्लस का 18 बढ़ा होगा तो y is greater than x हाज जाएगा अभी जो minus का 3 है minus का 3 always minus 28 से बढ़ा होगा क्यूंकि यह पर negative sign कोई भी number को लगने दो जितना छोटा number उतना बढ़ा होता है ठीक है तो यहापर minus का 3 क्या हो जाएगा minus का 3 यहापर minus 28 से बढ़ा हो जाएगा इसका मतलब फिर से y is greater than x हाज जाएगा and minus 3 का minus 3 के साथ compare करूगा तो y is equal to x हाज जाएगा दोनों को combine करूगा तो मुझे क्या मिलगा y is greater than और equal to x मिल जाएगा ठीक है किसी को कोई डाउट है guys किसी को कोई भी डाउट नहीं होना चाहे I hope की ठीक है अब यहापर next question करते अब यहापर 42 के ऐसे दो factor 6 into 7 करूगा तो 42 6 and 7 यहापर addition कैती है 13 आती है six मिल गया seven मिल गया ंदोनों positive क्योंकि यहापर बीच में कैए negative का सहन है यहापर positive है और यहापर negative है तो दोनों root क्या आ जाएगे यहापर positive आ जाएगे ठीक है 5 into 5 करूगा तो 25 मिलेगा and 5 & 5 की addition कैती है 10 आती है तो यहापर 5 & 5 direct direct compare कर सकते है यहां पर compare करूगा तो मुझे मिलता है कि यह जो प्लस 6 है यह 5 से बढ़ा है यह जो प्लस 7 है यह दोनों 5 से बढ़ा है इसका मतलब X is greater than क्या आज मिल जाएगा यहां पर Y मिल जाएगा ठीक है सभी को समझ में आ रहाएगा इस किसी को कोई कोई डाउट है I hope कि किसी को डाउट नहीं होगा तो आज का सेशन आज यहीं पर एंड कर देते क्योंकि quadratic equation के सभी question यहां पर हमने complete कर लिया है I hope कि आज मैंने काफी quality का session आपको प्रोवाइड किया है काफी quality के question प्रोवाइड किये and guys आप जितने ज्यादा practice करते जाओगे उतने आपको यहापे factors ऐसे remember होते जाएगे पट पट आपके mind में आते जाएगे ठीक है किसी को कोई भी doubt ने होना चाहिए doubt होता भी होगा तो comment section में पूछे email id पे पूछे WhatsApp group create कर दूगा बहुत जल पे earn academy पे पूछे कई भी पूछ सकते हैं तो कल यहापे 29th of December को यहापे 11 am को ठीक है 11 am को आपको earn academy platform पे मुझे follow कर आपको मेरी सभी classes मिल जाएगी वहापे link में आपको description box में दे रहा हूँ करेंगी डाट interpretation के simplification करेंगे quadratic equation करेंगे arithmetic के most important topic करेंगे जो कि आपे SBI club के लिए काफी जधा important है तो please guys follow कर दीजे subscribe कर दीजे like कर दीजे share कर दीजे अपने सभी दोस्तों के साथ girlfriend boyfriend के साथ besties के साथ सभी के साथ एस session share कर दीजे ताकि मुझे भी motivation मिले वीडियो बनाने का क्य मुझे motivation मिलता है guys क्योंकि इतने quality के question अगर आपको इतने अच्छे explanation के साथ फ्री में मिल रहे तो आपका भी काम है share कर दीजे and subscribe कर दीजे तो मिलते हैं अगले session में जैसे आराम stay tuned with us till then take care and love you guys